Hello friends 120 शब्द प्रति मिनट हिंदी डिक्टेशन स्टार्ट होगी फाइव सेकंड बाद। स्टार्ट। मेरे विचार में बेरोजगार युवकों के लिए स्वयं रोजगार योजना को अब तक के अनुभवों के आधार पर संशोधित करने की ज़रूरत है। पिछले दो साल से चल रही इस योजना में जो कमियाँ दिखाई दी हैं, उन्हें दूर किया जाए। ऋण के आवेदन पत्रों पर जल्दी से जल्दी निर्णय किया जाए और निर्णय होने के बाद ऐसा देने में विलंब न हो। स्वयं रोजगार योजना पर अमल में निरंतर प्रगति हो रही है, फिर भी सुधार की गुंजाइश से इनकार नहीं किया जा सकता है। दो मार्च उन्नीस सौ पचासी तक आठ लाख अड़सठ हज़ार के संबंध में ऋण देने की सिफारिशें की गई और सवा दो लाख मामलों में कुल तीन सौ नब्बे करोड़ रुपए के ऋण मंजूर किए जाएँ। इससे नब्बे प्रतिशत लक्ष्य की पूर्ति होने का पता चलता है। इसके अतिरिक्त चालू वित्त वर्ष के पहले चार महीनों में औद्योगिक उत्पादन की विकास दर एक प्रतिशत रही है। जारी किए गए औद्योगिक उत्पादन लाइसेंसों की संख्या में भी सत्रह पॉइंट दो प्रतिशत की वृद्धि हुई है। इस सबसे औद्योगिक वातावरण में सुधार होने का प्रमाण मिलता है। माननीय मंत्री जी, इस बार का शिक्षक दिवस किस प्रकार मनाया गया है, यह हम सब जानते हैं। एक तरफ राष्ट्रपति देश भर के चुने हुए शिक्षकों को अलंकृत कर रहे थे और प्रधानमंत्री शिक्षकों को उनकी गरिमा की याद दिला रहे थे और दूसरी तरफ कई शिक्षक और छात्र संगठन अपनी मांगों को लेकर प्रदर्शन कर रहे थे। यूँ तो समाज का कोई भी वर्ग आज संतुष्ट नहीं दिखाई देता है, परंतु शिक्षक वर्ग आजकल कुछ अधिक ही असंतुष्ट दिखाई पड़ता है। सवाल यह है कि जिन लोगों को आप भावी पीढ़ी का निर्माता मानते हैं, आप उन्हें वास्तव में कितना मान देते हैं, यह किसी से छुपा नहीं है। प्राथमिक शिक्षा उच्च शिक्षा की नींव है, परंतु क्या आपने सोचा है कि वह कितनी मजबूत है? देश के प्राथमिक स्कूलों में कोई चौदह लाख शिक्षक साढ़े पाँच करोड़ बच्चों को ज्ञान की रोशनी देने की कोशिश कर रहे हैं। आपने कभी यह भी सोचा है कि देश के हजारों प्राथमिक स्कूलों में पढ़ाई लिखाई का इंतज़ाम है या नहीं है?
आज से इक्कीस साल पहले शिक्षा आयोग की रपट आई थी, जिसमें सुझाया गया था कि कुल राष्ट्रीय उत्पादन को कम से कम छः प्रतिशत से ज़्यादा नहीं है। आज प्राथमिक और माध्यमिक स्कूलों को दी जाने वाली रकम का पंद्रह प्रतिशत अकेले वेतन पर ही खर्च हो जाता है। स्कूलों के लिए मकान, ब्लैक बोर्ड, पुस्तकालय, खेलकूद तथा बच्चों के मनोरंजन के दूसरे साधनों के लिए कुछ बचता ही नहीं। प्राथमिक शिक्षकों को इस बात का दुख है कि स्कूलों से निकले एक प्रतिशत बच्चों को कॉलेजों में पढ़ाने वालों को जितना मिलता है, उसका दस प्रतिशत भी हमें नहीं मिलता। शिक्षक नौकरशाही के इशारे पर चलने वाला शतरंज का एक मोहरा मात्र रह गया है। अतः मेरा माननीय मंत्री जी से अनुरोध है कि वे समय रहते इस संबंध में कुछ करें, ताकि शिक्षक वर्ग के अंदर जो यह असंतोष की भावना उत्पन्न हुई है, दूर हो सके। स्टॉप।